हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। मैं हूँ राधिका और ये देखिए अभी सुबह का टाइम हो रहा था। मैंने दोनों बच्चों को स्कूल भेजने के लिए लंच वगैरह भी मैंने बना दिया था, लेकिन यहाँ पर आदित्य का जो स्कूल का बैग है वो थोड़ा सा फटा हुआ था, तो फिर इसकी सिलाई निकल गई थी। वैसे तो ये नया बैग है, ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ है, कुछ भी नहीं हुआ है, बस सिलाई निकल गई थी। तो मैंने सोचा कि इसे मैं सील देती हूँ और अभी नया बैग भी लेना नहीं पड़ेगा क्योंकि ये नया ही है। तो होता है ना कि किसी किसी बैग में ना सिलाई कमज़ोर होती है तो उसकी सिलाई निकल जाती है, तो इसी वजह से मैं इसको सील दे रही फटाफट। और यहाँ पर मैं ना न्यूज़ देख रही थी, इसीलिए बार बार मुंडी टीवी की तरफ मुड़ मुड़ के देख रही हूँ। आप लोग को थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा। और यहाँ पर देखिए मैंने सिलाई कर दी है और इन लोग को मतलब लेट भी हो रहा था, तो बस यहाँ पर वो लोग स्कूल चले गए थे और मैं आ गई थी सुबह सुबह कपड़े धोने के लिए। और आज मुझे बहुत काम करना है, बहुत काम। Teej का एक दिन पहले की ये वीडियो है। और जैसे कि आप सब जानते हो कि मैं भी हरतालिका Teej puja करती हूँ हर साल, तो इस साल भी करूँगी। तो आज के दिन नहाए खाए होता है और आज के दिन से ही ये पूजा स्टार्ट हो जाता है। तो आज के दिन नहा कर खाना चाहिए, पूरा किचन वगैरह साफ़ सुथरा होना चाहिए, घर भी साफ़ सुथरा ही होता है डेली। लेकिन आज मुझे और काम भी करना था, तो जितने मैंने सोफ़ा के कवर वगैरह सर्फ के पानी में भिगो के छोड़ दिया है, वो थोड़ा फूलेगा, उसमें से मैल निकलेगा। और हमेशा देखिए इस तरह से मैं किचन का चूल्हा हमेशा साफ़ नहीं करती हूँ। जैसे कुछ पर्व त्यौहार आ गया है तब मैं साफ़ करती हूँ, या फिर कभी मुझे डीप क्लीनिंग किचन का करना पड़ता है तब साफ़। और बिना लहसुन प्याज का आज खाना बनेगा, इस वजह से और अच्छे से मैंने साफ़ सफाई का ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि ये निर्जला व्रत है, साल में एक ही बार आता है, तो हर चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है। तो देखिए यहाँ पे किचन का तो सारा काम मेरा ख़त्म हो गया है। शाम के चार बज गया है और अभी मैं जा रही हूँ। मेरा जो गोल्ड का मंगलसूत्र है ना, उसका कड़ी टूटा हुआ है, तो उसे मैं बनवाने जा रही हूँ और जहाँ से मैंने लिया है वहीं पे मैं बनवाने जाऊँगी। और देखिए फ्रेंड्स, मौसम बहुत अच्छा है, अभी बारिश हो रही थी तभी रुक गई है। और आज सुबह से इतना काम था ना, इतना काम था। और इधर देखिए सारे कपड़े इधर सूख रहे हैं और सूखे नहीं है, छत के ऊपर भी कपड़े हैं। आज बहुत सारे कपड़े निकले थे और सुबह से ही किचन की साफ़ सफाई आ, बस वही हो रहा था। तो बस अभी मैं जाती हूँ और मुझे आईब्रो भी बनवाना है। मेरा आईब्रो कितना ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो इसे भी मैं बनवा के आ जाऊँगी। सबसे पहले मैं आ गई हूँ यहाँ। आ, मुझे एक चुनरी ख़रीदना है। चुनरी मतलब कि जो हर पूजा में जो हम लोग ओढ़ते हैं ना, इस टाइप की चुनरी, जो दुल्हन चुनरी भी इसे कहा जाता है। एक्चुअली क्या है ना कि मेरे पास तो दुल्हन चुनरी है, लेकिन आ, मेरे मेरे टाइम पे जो भी आ, मतलब कि चढ़ी हुई थी ना, वो उसका ना बिल्कुल भी शाइनिंग नहीं है अभी। आ, उसका शाइनिंग ही उड़ गया है और वो जॉर्जेट फैब्रिक का है। उसमें मुझे ओढ़ना में उतना मतलब अच्छा नहीं लगता और थोड़ा ओल्ड मॉडल भी हो गया है वो। और वो चुनरी जो मेरी है ना, वो मैंने गृह प्रवेश के टाइम पर मैंने ओढ़ी थी, तो वो मैंने रखी हुई है संभाल के। उसमें वो कपड़े की है, जैसे जॉर्जेट फैब्रिक है उसमें, और वो मरून कलर का है। तो मुझे रेड कलर की एक चुनरी ख़रीदनी थी, तो इसी वजह से मैं दुकान में आई थी। और गृह प्रवेश के टाइम भी मैंने और भी दुकान गई थी, लेकिन वहाँ मुझे पसंद नहीं आया और वो अर्जेंट में मैंने मैंने गृह प्रवेश किया था, तो मेरे पास टाइम भी नहीं था, उस टाइम मैं नहीं ले पाई। लेकिन अभी मैं पहले जिस दुकान में गई ना, वहाँ पे एक पसंद आया था, वही बांधनी डिज़ाइन का, पर वो रेट बहुत ज़्यादा बता रहे थे, तो फिर मैं इस दुकान में आ गई हूँ। ये हमारे यहाँ का ना बहुत अच्छा दुकान है। यहाँ पर मैं कहीं पर भी देख लेती हूँ, नहीं पसंद आता है ना, तो यहाँ पर आके मुझे पसंद आ जाता है। और यहाँ पे रेट भी थोड़ा जिस हिसाब से चीज़ रहता है उस हिसाब से रेट भी रहता है, लेकिन पसंद आ जाती है। और गृह प्रवेश के टाइम पर ही मैंने काफ़ी सारी दुकानें गई थी, लेकिन इस दुकान में नहीं आ पाई थी क्योंकि टाइम नहीं था और उस टाइम में नहीं कर ख़रीद पाई। तो फिर मैंने सोचा कि Teej में या फिर सावित्री पूजा करते हैं तो एक चुनरी की ज़रूरत पड़ती है, तो मैंने सोचा कि एक मैं ख़रीद लेती हूँ अपने बजट के अनुसार। तो मुझे एक हज़ार से नीचे तक की ही चुनरी चाहिए थी। तो फिर यहाँ पर देखिए मैंने बहुत सारी चुनरी ख़रीदी और मुझ मेरे आने से पहले एक और थी यहाँ पे, वो लेडीज़ थी, तो उन वो भी चुनरी बहुत देर से देख रही थी। आधा ये जितने भी यहाँ पे खुलवा के रखे हुए हैं ना, ये देखिए वही देख रही थी। फिर मैंने सोचा कि आप सबको वीडियो में भी दिखाती हूँ। और जब मैं आई तो पहले से ही ऑलरेडी यहाँ पे खुली हुई थी, तो वही मैंने साड़ी देख ली। तो मुझे पसंद तो आ रही थी, लेकिन सब थोड़े बहुत महंगे थे और मैं मैं सोच के आई थी कि मुझे एक हज़ार से नीचे तक का ही लेना है। तो ये देखिए एक ये पीच कलर का जो दिखा रहे हैं ना, ये बहुत सुंदर लग रही थी, पर ये थोड़ा लाइट कलर का था। और इस टाइप की तो मेरे लहंगे की चुन वो है दुपट्टा उसमें है, तो मुझे अच्छा तो लग रहा था, लेकिन ये थोड़ा महँगा ही था, चौदह पंद्रह सौ रुपये का था शायद। और ये देखिए यहाँ पे वो भी देख रहे थे बगल में। और ये जो पिंक कलर की जो नीचे रखी हुई थी ना, मुझे बहुत पसंद आई, लेकिन वो तेईस सौ के ऐसे, दो हज़ार से ऊपर की थी। और उसमें वो बहुत हैवी था, तो मुझे हैवी नहीं लेना था, क्योंकि जब हम कोई साड़ी भी पहनते हैं तो बहुत ज़्यादा वो हैवी हो जाता है। और एक चुनरी भी अगर हम लेंगे तो वो भी बहुत ज़्यादा भारी हो जाएगा, तो इसी वजह से मैंने नहीं लिया। वो पिंक वाला, रानी पिंक कलर का था, बहुत सुंदर था, कटवर्क का डिज़ाइन था। उसके बाद ये देखिए इसमें जो बूटी डिज़ाइन लगी हुई है ना, ये बहुत इसमें फिनिशिंग था, तो वो भी अच्छा लग रहा था। वो आठ सौ रुपये का था। और उसके बाद यहाँ पर ये वाली चुनरी की मैं बात कर रही हूँ, ये वाली जो दुल्हन चुनरी है ना, इसे हम लोग चुनरी ही बोलते हैं। ये तो ये देखिए, ये, ये जो कटवर्क इसमें दिया गया है, जब मैं ओढ़ी तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, लेकिन इसे मोती का वर्क हुआ था और बहुत हैवी था। और उसके बाद फिर मैंने और भी देखे एक आध, और वो बगल में ही भी देख रहे थे। उसके बाद जो मुझे पसंद आया ना, वो बगल वाली लेडीज़ को भी पसंद आ गया। हम दोनों को एक ही चीज़, एक ही डिज़ाइन का पसंद आया। तो फाइनली एक हज़ार से नीचे भी है, काम भी बहुत अच्छा है, कलर भी अच्छा लग रहा था, रेड कलर ही मुझे लेना था। तो ये जो अंकल फोल्ड कर रहे हैं ना, ये मैंने भी लिया और बगल में जो थे उन्होंने भी लिया। तो इसमें जो ग्रीन कलर मिक्स है ना, ये थोड़ा सा अच्छा लग रहा था, उसको इन्हेंस कर रहा था इस दुपट्टे को, तो मैंने सोचा कि यही मैं ले लेती हूँ। और आज Teej ऑफ़र पर इस दुकान पर सिर्फ आज के लिए, एक दिन पहले की है ये वीडियो Teej के, तो उस दिन टेन परसेंट ऑफ था दुपट्टा वगैरह में। और कोई अगर साड़ी लेना है तो उनके लिए ट्वेंटी परसेंट ऑफ था आज के लिए। तो अच्छा हुआ कि मैं आज के दिन आई और मुझे टेन परसेंट डिस्काउंट मिल गया। ये दुल्हन दुपट्टा मुझे नौ सौ रुपया का पड़ा, एक हज़ार रेट था तो दस दस परसेंट डिस्काउंट हुआ। उसके बाद फिर मैं आ गई थी यहाँ मिठाई की दुकान पर, क्योंकि मिठाई ले लेती हूँ सुबह तीन बजे, जो सुबह सरगी खाते हैं ना, तो फिर खाने के लिए ले लेती हूँ। वैसे तो कुछ खाने का मन नहीं करता है, लेकिन सुबह अगर एक दो जो नियम है उसे तो करना ही पड़ेगा। पानी पीती हूँ मैं और कुछ मिठाई वगैरह ही खाती हूँ। और उसके बाद देखिए यहाँ पर मैं आ गई थी ये ज्वेलरी के शॉप पर, जैसे कि मैंने बताया। फिर यहीं पर ना मेरा जो काम था वो हो गया। यहाँ पे मेहंदी का सेक्शन था, मतलब आज के लिए ही लगाया हुआ था। तो यहाँ पर हम मतलब जैसे लेडीज़ आती है तो Teej के टाइम का ये ऑफ़र था। वैसे ज्वेलरी की शॉप पे तो मेहंदी नहीं लगाते हैं, लेकिन यहाँ पे था तो फिर सब लगवा रहे थे और बहुत मतलब मैंने सोचा कि मैं भी लगवा लेती हूँ। अपने दाहिने हाथ पे मैंने सोचा था लगवा लेती हूँ, क्योंकि घर पर ना दाहिने हाथ में हम खुद से लगा नहीं पाते हैं और यहाँ पे सब लोग लगा रहे थे। और फिर ये जो लगा रही थी ना जो लड़की थी वो हमारे घर के पास में ही रहती है, तो हम ऐसे ही जान पहचान का ही मिल गई। और फिर यहाँ पे मुझे बहुत अच्छा लगा, फिर मैंने सोचा कि मैं भी लगवा लेती हूँ। और फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे बहुत सारी लेडीज़ लगवा रहे थे और हम लोग बहुत बातें भी कर रहे थे, मतलब कि बातचीत भी हो जा रहा था और फिर मेहंदी भी लगवा लिए। और फिर देखिए मैंने ज़्यादा ज़्यादा मेहंदी नहीं लगवाया है ऊपर तक, आ, मैं हल्का ही, क्योंकि अभी मुझे घर भी जाना है और थोड़ी बहुत और भी चीज़ों की शॉपिंग करनी है। फिर क्या हुआ ना कि जैसे मैं बैठी थी अपने दाहिने हाथ में लगवाने के लिए, फिर ऐसे ही मेरा मन किया कि चलो मैं दोनों हाथ में लगवा लेती हूँ, कौन टेंशन लेगा रात में लगाने का। और मैं फ़र्स्ट टाइम ही किसी से मेहंदी लगवा रही हूँ दूसरे से, नहीं तो मैं हर साल खुद से ही मैं मेहंदी लगाती हूँ। वैसे मुझे आती नहीं है, लेकिन जैसे होता है ना कि साल में एक दो बार अगर हम लगवाएंगे तो वो फिनिशिंग आती नहीं है, लेकिन फिर भी जैसे तैसे मैं लगा लेती हूँ। पर अभी मौका <laughs> मिला तो मैं लगवा ले रही हूँ सबके साथ। और ऐसे मन आ जाता है ना कि हाँ मूड बन गया तो यहाँ पर देखिए ये इनका भी हल्का हल्का ही लगा था, पर मुझे बहुत अच्छा लगा। अपनी अपनी पसंद होती है। और यहाँ पर मैं बैठी थी तो देखिए यहाँ पर आ, बहुत अच्छा लग रहा था, बाहर बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी और यहाँ पे सब लोग के साथ बातचीत कर रहे थे ना तो बहुत अच्छा लग रहा था। जहाँ चार लेडीज़ मिल जाती है ना वहाँ पे फिर गप्पे स्टार्ट हो जाता है। और यहाँ पे टेबल वगैरह कितने अच्छे से सजा कर रखे हुए थे ये लोग। और यहाँ पर देखिए मैं घर आ गई, मेहंदी लग गई तो लग हाथ कड़ी जैसे कि पहन लिए, कुछ काम ही नहीं करने बन रहा था जब तक मेहंदी सूखेगी नहीं। फिर मेहंदी सूखने के बाद मैंने वही उसको झाड़ के हल्का तेल लगा के फिर मैंने खाना बनाया। और फ्रेंड्स यहीं तक थी आज की मेरी वीडियो। आप सभी को अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।